नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। उत्तर प्रदेश एक समय सैफई महोत्सव के लिए जाना जाता था और ऐसे ऐसे लोगों को बुलाया जाता था वहाँ पर जो दूसरे कारणों से बदनाम थे। मशहूर तो मैं नहीं कहूँगा, प्रसिद्ध तो नहीं कहूँगा, बदनाम थे। ऐसे लोगों को भी वहाँ ठुमके लगाने के लिए बुलाया जाता था और सामने समाजवाद का झंडा बुलंद करने वाले, यानी समाजवाद की बात करने वाले लोग बैठते थे और पूरे रात वहाँ यही सब ड्रामा, नाटक, नौटंकी चलता था। दो दो तीन तीन दिन तक चलता था और उस पर सैकड़ों करोड़ रुपया फूंका जाता था, मतलब खजाने से भी फूंका जाता था। और केवल एक ऐसे क्षेत्र पर जहां मुलायम सिंह यादव ने जन्म लिया था, उस क्षेत्र को ही चमकाने के लिए जिस तरीके से शायद हजारों करोड़ रुपया फूंक दिया गया और पूरे उत्तर प्रदेश को उपेक्षित रखा गया, भगवान श्री राम के जन्म स्थान को तो अभिशाप के तौर पर पूरी तरीके से न केवल उपेक्षित किया गया, बल्कि उनकी प्रतिमा जो दशकों तक अभिशप्त कर दी गई एक तिरपाल में रखने के लिए, रहने के लिए, वहां पर कोई भक्त अगर जा भी रहा है, अगर कोई अपनी लोकतांत्रिक तरीके से प्रदर्शन करते हुए मांग भी कर रहा है, तो उनको क्या दिया गया? गोली, लाठी, मुकदमे और जेलें, कारागार में उनको ठूंस दिया गया। आज माहौल पूरी तरीके से बदला हुआ है। पूरे देश में एक ऐसा वातावरण बन गया है और देख करके कभी-कभी आंखें भर आती हैं। भव्य और दिव्य मंदिर बनकर के तैयार है। सिर्फ एक कदम की दूरी पर हम बैठे हैं। आज 20 जनवरी है, बस कल का दिन बीच में है और 22 जनवरी को उस भव्य और दिव्य मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होनी है। एक तो 14 वर्ष का वो वनवास था और एक ये पता नहीं कितने वर्ष लंबा तिरस्कार कह लीजिए, अपमान कह लीजिए, कुछ भी आप इसको नाम दीजिए। और एक स्वतंत्र देश में, एक ऐसे देश में जहां बहुसंख्यक हिंदू हैं, वहां पर यह सब किया गया और राजनीतिक कारणों से किया गया।
आज हम इसी से जुड़े हुए कुछ मुद्दों पर बात करेंगे और ये बेशर्म लोग अभी भी राजनीति कर रहे हैं। अभी भी इस पूरे वातावरण को सांप्रदायिक करार देने की बेशर्मी दिखा रहे हैं। यानी भगवान राम का काज अगर कोई कर रहा है, जो हमारा खोया हुआ गौरव है, जो सम्मान है, जो हमारी भावनाएँ हैं, जो हमारी संवेदनाएँ हैं, जो हमारी पहचान है, उसको अगर लौटाने की कोशिश की जा रही है, तो इसमें ये सांप्रदायिकता का पुट देख रहे हैं और अभी भी अपनी हरकतों से और दुष्प्रचार से बाज नहीं आ रहे हैं। सीधे जुड़ लेते हैं लखनऊ से मेरे साथ बहुत ही खास मेहमान वरिष्ठ पत्रकार Satish Chandra Mishra जुड़ रहे हैं। उनके साथ जुड़ कर के इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। सतीश जी, बहुत अभिनंदन, बहुत स्वागत, नमस्कार।
ओंकार जी नमस्कार, दर्शकों को भी नमस्कार।
सतीश जी, सबसे पहले तो जो इस समय वातावरण है, केवल अयोध्या की बात मैं नहीं कर रहा, उत्तर प्रदेश की बात मैं नहीं कर रहा, पूरे देश में भी और विदेशों में भी, विदेशी मीडिया में भी अगर हम देखें या विदेशों में बसे हुए भारतीयों को भी देखें, सब आह्लादित हैं, सब उत्साह से, उल्लास से परिपूर्ण हैं। 22 जनवरी की इस घड़ी का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं और बहुतों की तो आँखें नम हैं। क्या कहेंगे इस वातावरण पर?
हाँ ओंकार जी, उत्साह का आलम यह है कि मैं आज ही खबर एक पढ़ रहा था कि दुनिया के सत्तावन देशों में, आपने कहा ना देश, देश नहीं, दुनिया के सत्तावन देशों में अलग अलग तरह से 22 जनवरी को जश्न की तैयारी है। वो शायद तीन हजार तो उन सत्तावन देशों में तीन हजार तो स्क्रीन लग रहे हैं जो अपने अपने स्थान पर उसका लाइव टेलीकास्ट करेंगे, जो 22 तारीख को अनुष्ठान होगा। तो और दर्शक ये भी जान लें कि वो जो सत्तावन देश हैं कोई छोटे मोटे देश नहीं, उसमें अमेरिका भी शामिल है, इंग्लैंड भी शामिल है, जर्मनी भी शामिल है, फ्रांस भी शामिल है, जापान भी शामिल है। यानी दुनिया के जो जी ट्वेंटी देश अभी इकट्ठा हुए थे, दुनिया के जो बीस जो ताकतवर देश है उनको मिलाकर सत्तावन देश। तो आप ये कह सकते हैं कि सत्तर परसेंट दुनिया, अगर आप पॉपुलेशन की भी बात करें तो वो जो ताकतवर है वो उन देशों में ये भगवान राम का उत्सव लाइव देखा जाएगा। अलग अलग उन्होंने अपने हिसाब से प्रबंध किए हैं जहाँ जैसी संख्या है। तो इससे अनुमान लग जाता है कि कितना बड़ा ये आयोजन है। और उसका कारण है ओंकार जी, कि मैं जब ये सारी डिबेट में इस बात को बोल रहा हूँ कि ये आए, ये अनुष्ठान हम लोगों की पीढ़ी या हमसे जो जो इस समय जीवित लोग हैं, क्योंकि हमसे हमसे जो पहले की पीढ़ी, पहले की पीढ़ी जो जिनको आप सीनियर सिटीजन कह लीजिए, या जो हमसे छोटी पीढ़ी है, जो नौजवान पीढ़ी है, ये बहुत भाग्यशाली पीढ़ी है कि वो उस कालखंड का की गवाह बन रही है जो तीन हज़ार साल में ये घटना हो रही है। ये ये जो अड्डा तोड़ा गया था बाबर का, वो 500 साल पहले तो उसने मंदिर को ध्वस्त कर दिया था, और उससे कई हज़ार साल पहले कब वो मंदिर बना होगा, जब वो मंदिर बना होगा तब भगवान राम की मूर्ति वहां उसकी प्राण प्रतिष्ठा हुई होगी, उसके बाद अब हो रही है। तो डेढ़ दो हजार साल बाद, कम से कम डेढ़ दो हजार साल बाद तो ये आयोजन दोबारा अयोध्या में हो रहा है। और जिन्होंने इस मंदिर का निर्माण किया है, जो एल एन टी जिस कंपनी ने बनाया है, उसके इंजीनियर या जिन्होंने उस भगवान राम की प्रतिमा को गढ़ा है, अरुण योगीराज जो मूर्तिकार है, वो ये कह रहे हैं कि कम से कम हजार बारह सौ साल ना तो उस मंदिर में कोई खराबी आनी कुछ किसी प्रकार की, ना वो मूर्ति प्रभावित होनी। तो अगले हजार डेढ़ हजार साल तक तो ये कंफर्म है कि अब दोबारा ये प्राण प्रतिष्ठा का अनुष्ठान अयोध्या में भगवान राम की प्रतिमा का नहीं होगा। तो ये तीन, अगर आप आगे पीछे जोड़ लीजिए तो तीन हजार साल के बीच में जो एक हो रहा है, तो ये हम लोग बड़े भाग्यशाली हैं कि हम लोग दे, इसको देखेंगे, सुनेंगे, इसके गवाह बनेंगे। और वही स्थिति पूरे दुनिया में जहां भी हिंदू रहता है, तो जो सत्तावन देश जो बात की, उन सब में उत्साह है। उनको मालूम है कि वो एक ऐसे क्षण के साक्षी बनने जा रहे हैं जो हजारों साल पहले कभी हुआ था या हजारों साल बाद होगा। तो इसका महत्व इसी से समझ में आ जाता है। और बाकी जो स्थितियां हैं कि इस समय पूरा देश राममय है। आप किसी किसी क्षेत्र में चले जाइए, किसी सड़क पे चले जाइए, किसी इलाके में चले जाइए, किसी ऑफिस में चले जाइए, मुद्दा केवल यही है, मुद्दा केवल यही है। और ये मुद्दा नहीं, कोई बहस नहीं हो रही, एक तरह से सब राममय हैं।
मैं कुछ दृश्य देख रहा था सतीश जी तमिलनाडु के। आजकल हम देख रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। प्रधानमंत्री आवास के अगर आप सीन देखें तो वो आ, कुछ ना कुछ स्वाध्याय कर रहे हैं, कुछ पढ़ रहे हैं अनुष्ठान के तहत जो उनको बताया गया है। सामने गाय आपको दिखाई दे रही है जिनकी सेवा वो आजकल कर रहे हैं। इसके अलावा वो जगह-जगह जा रहे हैं। एक सोशल मीडिया पर यह दृश्य आया है जब वो एक रोड शो कर रहे थे, गुजर रहे थे और सामने घर में खड़ी हुई एक महिला उनका अभिवादन करती हैं। इसके अलावा भी कुछ दृश्य आए हैं, वो स्नान करते हुए दिखाई दे रहे हैं, वो मंदिर के प्रांगण में जा रहे हैं। अलग-अलग जगहों की ये तस्वीरें हैं। एक और तस्वीर जो है वो दिखाई पड़ी है मुझे। तस्वीर क्या वीडियो आया है, जरा इसको एक बार देखते हैं सतीश जी।
ये तमिलनाडु का है, वो तमिलनाडु <clears throat> जो द्रविड़ पॉलिटिक्स के लिए जाना जाता है और हाल में वहाँ बड़े बदलाव हम लोग देखने को देख रहे हैं। 25-30 साल पहले हिंदी का विरोध होता था, फिर मामला सब शांत हो गया क्योंकि डीएमके और एआईएडीएमके वो सत्ता में आते जाते रहे, लेकिन इधर जब से अन्नामलाई ने भारतीय जनता पार्टी का परचम थामा है, वहाँ बड़े बदलाव देखने को मिल रहे हैं। और प्रधानमंत्री की लोकप्रियता का क्या आलम है, ये आप इस वीडियो से देख सकते हैं। बड़े बुजुर्ग, महिलाएं किस तरीके से उनको आशीर्वाद दे रहे हैं, कितना उत्साह है उनके प्रति। ये जो दक्षिण में बदलाव की बयार देख रहे हैं, ये वीडियो मैंने इसलिए प्ले किया है ताकि लोग जरा देख सकें कि दक्षिण में ये हो क्या रहा है। मुझे लगता है कि जयललिता के बाद इतनी लोकप्रियता किसी लीडर को अगर वहां दिखाई दे रही है तो वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं। इस पर सतीश जी की एक टिप्पणी लेते हैं कि सतीश जी का क्या कहना है इस पर। जी सतीश जी।
उन्होंने बहुत बेहतरीन बहुत बेहतरीन वीडियो आपने दिखाया, मेरी निगाह में नहीं गुजरा था, अद्भुत है वीडियो। और ये बहुत कुछ कहानी कह रहा है कि दक्षिण भारत में, दक्षिण भारत कैसे करवट ले रहा है, तो वहाँ का जो समाज है। और, और इस आपने वीडियो दिखाया तो इस संदर्भ में मैं बता दूं कि मेरे उत्तर प्रदेश के डीजीपी रहे हैं, आजकल राज्यसभा सदस्य भाजपा के हैं वो, बृजलाल, बहुत बहुत नामी रहे हैं, बहुत लोकप्रिय रहे हैं वो। तो वो अभी वो अभी अभी एक हफ्ते का दौरा करके आए हैं तमिलनाडु का।
यस।
तो मेरी तो बात नहीं हुई, मेरे सीनियर हैं उनसे उनकी बात हुई बड़ी लंबी। तो बृजलाल जी ने उनसे यही कहा कि जो कुछ मैंने तमिलनाडु में देखा तो मैं मैं अचंभित था कि ये तमिलनाडु का ये जो नज़ारा, तो उन्होंने कहा कि तमिलनाडु अब की चौंकाएगा पूरे देश को ये उन्होंने। और एक हफ्ते वो कई जिलों में घूमे, उन्होंने सभाएं की, लोगों से मिले। तो वो जो जो बात उन्होंने कही थी उसकी पुष्टि जो वीडियो आपने दिखाया उसकी पुष्टि कर रहा है कि तमिलनाडु जो, और उसका कारण बता दूं आपको।
कि ये बड़ी एक गलत हमारे यहाँ धारणा बनाई कि इन कांग्रेसियों ने अपने अपना जो इनका नेटवर्क था, वो जो कम्युनिस्टों का नेटवर्क था, इन्होंने ऐसा बनाया जैसे दक्षिण भारत जो है वो सनातन विरोधी है। इन्होंने ये छवि गढ़ी और ये वो डीएमके का उदाहरण देते थे। लेकिन जरा इतिहास का अगर इसका ठीक से मूल्यांकन किया जाए तो ये सरासर झूठ बोलते थे। मैं ये बात आ, आप वहां पे हिंदुत्व की क्या स्थिति है, इसको आप भाजपा के उतार और चढ़ाव से नहीं जोड़ जोड़ सकते। भाजपा का वहां संगठन ही कभी नहीं था, भाजपा हिंदी भाषी क्षेत्रों तक सीमित थी, अटल जी भी उसका विस्तार नहीं कर पाए थे, लेकिन नरेंद्र मोदी ने उसका विस्तार करना शुरू किया और दस दस साल बाद उसके परिणाम मिल रहे हैं। और दर्शकों को मैं बता दूं कि जब आप, अगर आप धर्म के कसौटी में परखेंगे तो मेरे ख्याल से दक्षिण भारत का वजन ज्यादा भारी है हमारे उत्तर भारत की अपेक्षा। और उसका एक उसका एक तथ्य से आप समझ सकते हैं कि हमारे काशी तोड़ दिया मुगलों ने, अयोध्या तोड़ दी, मथुरा तोड़ दी, जो हमारे आस्था के सर्वोच्च शिखर थे उसको उन्होंने तोड़ा। लेकिन वो मुगल शासन और दक्षिण का हिंदुस्तान का बादशाह संभालने से पहले औरंगजेब तो दक्षिण का ही सूबेदार था, एक तरह से दक्षिण का ही उसके पास था। लेकिन न तो पद्मनाभ का मंदिर तोड़ पाए, न वो तिरुपति का मंदिर तोड़ पाए, न बृहदीश्वर मंदिर तोड़ पाए, न जो आपके कोयम्बटूर, हाँ कोयम्बटूरी में तो है जो मीनाक्षी मीनाक्षी टेम्पल तोड़ पाए। हमारे कोई मंदिर वो तोड़ नहीं पाए। इसका मतलब समाज बहुत संगठित धर्म के प्रति और इस सनातन वहां पे बहुत ताकतवर था, एक साथ था, इकट्ठा था, हमारी तरह बटा नहीं था। मेरे ख्याल से जिस समय ये काशी मथुरा अयोध्या तोड़े गए तो उस समय भी मुलायम और लालू जैसे लोग थे जो सेकुलरिज्म का कुछ उनके अलग नशा था, उसके उसकी कीमत हमने चुकाई। गुजरात में सोमनाथ तोड़ दिया गया, लेकिन मैंने कहा दक्षिण के सारे मंदिर सुरक्षित हैं और जिनका इतिहास पढ़िए तो एक एक हजार साल का है। तो ये तो पहले उसकी पृष्ठभूमि समझिए। मेरा ओंकार जी बचपना भी गुजरा है बनारस में, फिर युवा अवस्था में काफी समय मैंने गुजारा है। तो बनारस में भी जो बाबा विश्वनाथ के दर्शन करने आते थे, अगर आप बाहर के यात्रियों की बात करिए तो सर्वाधिक संख्या दक्षिण भारत के ही भक्तों की होती थी जो आते थे बनारस में बाबा विश्वनाथ के दर्शन करने। तो ये, और जो अब आप राजनीति की जरा इतिहास समझ लीजिए कि वो जो पेरियार था उसने ये शुरू किया सनातन विरोधी एक राजनीति का एक धंधा, और वो उसको उस, उसका जो चेला था वो अन्ना दुरई, उसने जैसी सत्ता आई तो उसने पहले पेरियार को लात मारी, पेरियार को किनारे कर दिया। वो आदमी बिल्कुल जब मरा है तो बहुत गुमनामी मरा वो। उसके बाद अन्ना दुरई का चेला डी करुणानिधि था, लेकिन ये जो शासन करते रहे उसके पीछे ताकत कुछ और थी, ये इनकी इनका इनकी बदौलत नहीं था। जो कहते हैं ना कि वहां तो एंटी आर्यन है, वहाँ द्रविड़ द्रविड़ राजनीति चलती, ये सब इन कम्युनिस्टों ने गढ़ा कि जिस समय उन्नीस सौ इकहत्तर या बहत्तर में तब तक ये शासन करते रहे, एक पंद्रह बीस साल का इनका राज, बल्कि और ग्यारह बारह साल का था। और उसके बाद जब एम जी रामचंद्रन ने इस करुणानिधि को टाटा बाय बाय कहा, द्रमुक डीएमके को किनारा किया, उन्होंने अपनी एआईडीएमके बनाई। तो जब तक एमजी रामचंद्रन ज़िंदा रहे, कभी करुणानिधि सत्ता के करीब नहीं पहुँचा, जो द्रविड़ राजनीति का बहुत बड़ा ठेकेदार था। और एमजी रामचंद्रन का जादू तमिलनाडु की जनता के सिर पर चढ़ के सिर्फ़ इसलिए बोलता था क्योंकि एमजी रामचंद्रन की जो लोकप्रियता थी वो क्योंकि दक्षिण भारत की माइथोलॉजिकल जो फ़िल्में होती थी उनके वो हीरो होते थे, कहीं राम बनते थे, कहीं शंकर बनते थे, कहीं और, तो वो केवल वो धार्मिक चरित्र निभाकर ही वो आदमी अनबीटेबल हो, हो, हो गया था, अपराजय। और ये ये स्टालिन का जो बाप था करुणानिधि, ये कभी उस आदमी से जीत ही नहीं पाया जब तक एमजी रामचंद्रन ज़िंदा रहे। तो जरा सोचिए कि दक्षिण भारत की जड़ों में धर्म कितनी गहरे तक, धर्म की जड़ें कितनी गहरी हैं। तो ये इन लोगों बरगलाया, इन लोगों ने एक माहौल बनाया। और उसके बाद एमजी रामचंद्रन जब अपनी विरासत जयललिता को छोड़ के गए तो जयललिता भी करुणानिधि पे हमेशा भारी पड़ी। जब वो मरी है तो लगा, लगातार दोबारा चीफ मिनिस्टर बनी थी। तो ये ये अपने दिमाग से निकाल दीजिए कि दक्षिण भारत जो है सनातन विरोधी है या हिंदू विरोधी है, उसका धर्म से कोई लेना देना नहीं है। उस एक कारण था कि भाजपा का वहाँ संगठन ही नहीं था तो हवा में कोई आदमी चला जाएगा। अब उन्होंने एक अन्नामलाई उतारा है और ज़बरदस्त वो आदमी काम कर रहा है। और उसके परिणाम अभी आपको जो ओंकार जी ने वीडियो दिखाया, अद्भुत वीडियो, मैंने कहा मेरी निगाह में नहीं आया था, वो बता रहा है कि तमिलनाडु में क्या पक रहा है। और उससे पहले मैंने कहा कि ब्रजलाल जी जो एक हफ़्ते के दौरा करके आए, उन्होंने भी जो कुछ कहा उसका सार ये वीडियो दिखा रहा था। तो दक्षिण भारत हमसे ज़्यादा धर्म भीरू है और धर्म के प्रति उसका उसकी ज़्यादा आस्था मैं कह सकता हूँ, अगर मैं उत्तर भारत की तुलना करूँ तो निश्चित तौर पर। और नरेंद्र मोदी के लिए मैं कहता हूँ कि मैं, कुछ लोगों को आपत्ति हो सकती है, लेकिन मेरा बिल्कुल मानना है कि संभवतः राजा भोज और विक्रमादित्य के बाद उस पहला ऐसा धर्म भीरु शासक मिला है जिसने धर्म की इस कदर सेवा की है कि दस साल के उनका तो कालखंड लोगों का बहुत लंबा था, दस साल में नरेंद्र मोदी ने उनसे लंबी लकीर खींच दी अगर आप धर्म की बात करिए तो उसके परिणाम आपको मिल रहे हैं और दक्षिण भारत आपकी चौंकाएगा वास्तव में हिंदुस्तान को।
सतीश जी, केरल से चले थे आदि शंकराचार्य, हिमालय तक आए थे। चार पीठों का गठन किया था, शंकराचार्य चार पीठों पर बैठाए गए। उनका हेतु था, उद्देश्य था दक्षिण से उत्तर तक भारत को एक करना, एकजुट करना। लेकिन हम जानते हैं कि अतीत में दक्षिण में भी क्या हुआ है और इन पीठों पर भी क्या हुआ है और इस समय भी क्या हो रहा है। अभी भी किस तरह के बयान दिए गए हैं। वो धर्माचार्य होते हुए भी राजनीति कर रहे हैं और एक आदमी राजनीति में होते हुए, प्रधानमंत्री रहते हुए धर्म का किस तरीके से पालन कर रहा है, ये वो बता रहा है। ग्यारह दिन का अनुष्ठान करके, धरती पर सो करके, अन्न का भोजन का त्याग करके, केवल नारियल पानी पी करके और उन सारे मंदिरों में जाकर के पूजा अर्चना करके, यानी अयोध्या आने से पहले, प्राण प्रतिष्ठा समारोह में हिस्सेदार बनने से पहले वो उन सारे महत्वपूर्ण धर्म स्थलों में, मंदिरों में जा रहे हैं, जिनका कोई नाता कभी किसी ना किसी रूप में भगवान राम से या शिव से या जो हमारे आराध्य रहे हैं उनसे रहा है। ये अगेन हम ये कह सकते हैं कि नरेंद्र मोदी इन तोड़ने वालों को आईना दिखा रहे हैं और एक जोड़ने के एक जो कहते हैं पुल बन रहे हैं, फिर से एक बहुत बड़ा संदेश दे रहे हैं।
नहीं ओंकार जी, क्योंकि अब राम मंदिर वाला मामला इतना ज्यादा चर्चित है तो लोगों का ध्यान उस तरफ गया। प्रधानमंत्री मोदी ग्यारह दिनों का जो अनुष्ठान कर रहे हैं, एक तरह से तपस्या कर रहे हैं, तो वो ज्यादा चर्चा में आ गई। अन्यथा इससे पहले दोनों नवरात्र पे वो नौ दिन तो व्रत रहते ही रहते हैं, केवल फलाहार पे जो जितने नियम हमारे धार्मिक नियम उन सबका पालन करते हुए वो नवरात्र, चाहे वो चैत्र नवरात्र हो या चाहे शारदीय नवरात्र हो, उसी तरह से कर, करते आ रहे हैं। तो ये उनका बड़ा लंबा है एक सिलसिला है, लेकिन अब मंदिर की वजह से चर्चा में आ गया। और दर्शकों को वैसे याद दिला दूं कि संभवतः जिस समय पहली बार वो अमेरिका गए थे प्रधानमंत्री बनने के बाद, तो उस समय ओबामा व्हाइट हाउस में थे और डिनर पर जब बुलाया था तो नरेंद्र मोदी ने केवल नींबू पानी का सेवन किया था, क्योंकि उन्होंने खाना नहीं खाया था, नवरात्र चल रहे थे। तो इतनी कठोरता से व्रत रखने का काम वो पिछले कई दशकों से उनका, उनके जीवन का एक अभिन्न अंग बन चुका है। तो ऐसा धर्मभीरु व्यक्ति, जाहिर सी बात है कि केवल फोटो खिंचाने के लिए वो अयोध्या नहीं जा रहे। वो अगर अयोध्या एक दायित्व उनको मिला, तो जो मैंने अभी जिक्र किया कि तीन हजार साल में पहली बार है कि इतना महत्वपूर्ण दायित्व है कि उससे जुड़ी हुई जितनी भी धार्मिक अनुष्ठान है उनको वो पूरा कर रहे हैं, पूरी त्याग और तपस्या के बाद वहां पर पहुंच रहे हैं। और दक्षिण भारत में एक एक मंदिर जो दर्शन करने जा रहे हैं, तो संभवतः ईश्वर से वो यही मांगने जा रहे हैं कि इतना महत्वपूर्ण दायित्व सौंप दिया है कि उसको पूर्ण करने की शक्ति मुझको दो। और आप देख रहे हैं, दर्शकों को कहूंगा कि किस तरह से एक राक्षस प्रवृत्ति के लोग, जैसे पहले ऋषि मुनियों के यज्ञ में बाधा डालते थे, वो पूरा एक राक्षस दल तैयार हो चुका है कि किस तरह से प्राण बाईस तारीख की प्राण प्रतिष्ठा का जो अनुष्ठान है उसमें किसी तरह विघ्न पैदा किया जाए, कैसे इसमें बाधा बनाई जाए। तो संभवतः ईश्वर से वो वही शक्ति के मांग रहे हैं।
और सतीश जी, कुछ दृश्य आ रहे हैं। एक तो कल आ गया था, जो प्रतिमा की प्राण प्रतिष्ठा होनी है वो आ गया है। मंदिर के सजावट के, लाइटिंग के कुछ दृश्य आ रहे हैं।
जो भव्यता है, जो दिव्यता है, वो अभी दिखाई दे रही है। कुछ और चित्र भी आ रहे हैं, मैं उनका उनको एक बार दिखाना चाहता हूँ। देखिए, ये फ़िल्मी दुनिया के एक कलाकार हैं जैकी श्रॉफ। इनका एक वीडियो आया है। ये भगवान राम के मंदिर की जो सीढ़ियाँ हैं, उनकी सफ़ाई कर रहे हैं। ये कितना बड़ा अपने आप में दृश्य है, ये आसानी से हम और आप समझ सकते हैं। वो सब कोई मायने नहीं रखता कि मैंने कितनी फ़िल्मों में काम किया है, मेरा कितना नाम है, मेरा कितना काम है। एक तरफ़ ये जैकी श्रॉफ हैं, एक कलाकार हैं, एक तरफ़ हमारे प्रधानमंत्री हैं। बिल्कुल राम के भक्त बनकर के लेमैन की तरह जिस तरीके से वो सारे अनुष्ठान कर रहे हैं, सारे यम नियमों का पालन कर रहे हैं, वैसे ही एक आम आदमी बनकर के मंदिर की सीढ़ियों की सफ़ाई करते हुए जैकी श्रॉफ दिखाई दे रहे हैं। ये जो दो चीज़ें हैं, ये बहुत बड़ा संदेश देते हैं।
हाँ, ये ये मोदी का इम्पैक्ट कह लीजिए, मोदी इफ़ेक्ट कह लीजिए कि ये जैकी श्रॉफ का ये वीडियो वास्तव में स्मरणीय है, याद रहेगा लोगों को, क्योंकि वो आदमी फिर फ़ोटो खिंचाने के लिए नहीं कि वो झाड़ू लेके वो अपने फ़ोटो खिंचा ली, काम खत्म, वो रगड़ रगड़ के लग रहा है कि वास्तव में वो मंदिर की सफ़ाई कर रहा है। बड़ा लंबा वीडियो है ये, दर्शकों ने देखा भी होगा। तो ये मोदी इम्पैक्ट मैं इसलिए कह रहा हूँ या मोदी इफ़ेक्ट इसलिए कह रहा हूँ इसको कि ये बॉलीवुड का दिग्गज लोगों में से है जैकी श्रॉफ। पिछले समझिए दो तीन दशकों के अंदर, अस्सी में पहली पिक्चर तो अस्सी में आई थी, तो चार दशक इस आदमी को गुजर गए। और बॉलीवुड वो जगह थी, उसकी ये पहचान थी हिंदुस्तान के अंदर कि जब भी देश विरोधी कोई बात हो या सनातन विरोधी कोई बात हो, धर्म विरोधी कोई बात हो, तो उसमें सबसे अगली कतार में बॉलीवुड खड़ा नज़र आता था। और इस तरह के आयोजनों से वो दूरी नहीं बना के रखता था, बल्कि वो दूरी प्रदर्शित करने के लिए अजीबो गरीब हथकंडे इस्तेमाल करता था, ताकि ये मैसेज चला जाए कि हमारा कोई लेना देना नहीं है। उस बॉलीवुड से, उस बॉलीवुड से आज जैकी श्रॉफ कितनी श्रद्धा के साथ कर रहा है।
बिल्कुल।
तो मैं इफ़ेक्ट, मोदी इफ़ेक्ट इसलिए कह रहा हूँ, ऐसा नहीं कि कोई मोदी ने जादू कर दिया। नरेंद्र मोदी ने बॉलीवुड बॉलीवुड को उन ताकतों से, वो जो ताकतें उस पर कब्जा किया थी, इस्लामी ताकतें थी, जिहादी ताकतें थी, पाकिस्तान परस्त ताकतें थी, उनके पर काट दिए हैं। तो ये जो जैकी श्रॉफ जैसे लोग आज निकल कर ये हिम्मत कर रहे हैं अपनी श्रद्धा के अनुसार, तो वो इसीलिए क्योंकि बॉलीवुड को उन राक्षसी पंजों से मुक्त करा दिया है प्रधानमंत्री मोदी ने। तो अब एक बड़ी संख्या है जो निकल कर सामने आ रही है। पहले वो डरते थे, देखिए बॉलीवुड में जो कलाकार हम उनको पर्दे पे बड़ा कर, कर, करिश्मे करते देखते थे, थे तो वो भी सामान्य आदमी, और वो दाऊद के यहाँ से फोन आ गया और यहाँ पे पता चला सरकार दाऊद के पैर दबा रही है, पूरा प्रशासन दाऊद का है। तो एक एक फिल्मी कलाकार से हम ये अपेक्षा क्यों करते थे कि वो दाऊद से टकरा जाएगा, और दाऊद से टकरा जाएगा, टकराने की एक बार मान लीजिए हिम्मत भी कर ले तो जो सरकार है वो भी पता चला दाऊद की सेवक है। तो ज़ाहिर सी बात है कि वो पैसा कमाने जाते हैं फ़िल्म इंडस्ट्री में, उन्होंने सरेंडर ही कर दिया कि ठीक है, जैसा तुमको वही ठीक है, हमारा काम अपना चलता रहे। तो उन ताकतों से क्योंकि नरेंद्र मोदी ने मुक्त करा दिया है, उसका परिणाम आप देख रहे हैं। जैकी श्राफ जैसे लोग, जैकी श्राफ तो वीडियो चर्चित हो गया, एक बहुत बड़ी संख्या है जो खुलकर इस धर्म के सनातन के समर्थन में आ गई है और आपको 22 तारीख को वो दिखेंगे वहां पे। अन्यथा आप कल्पना नहीं कर सकते थे कि किसी मंदिर में भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा का अनुष्ठान हो रहा हो और बॉलीवुड की हस्तियां वहां पहुंचे। असंभव, असंभव तो वो तो बॉलीवुड के खिलाफ एक अभियान चलता, बॉलीवुड का एक अभियान चलता था सनातन के खिलाफ, और अब वहां तो ये मोदी इफेक्ट में इसलिए कह रहा हूं, ये प्रधानमंत्री ने, प्रधानमंत्री मोदी ने करिश्मा दिखाया है।
सची
और ओंकार जी, सबसे खास बात यह है कि ये जो 22 तारीख का अनुष्ठान हो रहा है, इसका एक और महत्व है कि मेरे ख्याल से, आप तो मुझसे भी ज्यादा सीनियर हैं या आपने अब पढ़ा होगा कि मेरे ख्याल से भारत के इतिहास में पहली बार कोई ऐसा आयोजन जिसमें समाज, समाज के विभिन्न वर्गों से जुड़ी शीर्ष हस्तियां एक साथ एक जगह इकट्ठा हो रही हैं।
जी, जी।
इससे पहले संभवतः कभी नहीं हुआ ये, कभी, चाहे वो खेल जगत की हो, चाहे वो फिल्म जगत की हो, चाहे राजनीति से हो, साहित्य से हो, बिजनेस उद्योग, उद्योगपति। जरा याद करिए कि ऐसा कौन सा मौका आया, मैं केवल अभी बिजनेस के लेता हूं कि टाटा भी हैं, अंबानी भी हैं, अडानी भी हैं और महिंद्रा भी हैं, कुमार मंगलम बिरला भी हैं, ये एक जगह खड़े हो रहे हैं। तो ये, ये, ये दूसरा मोदी इफेक्ट है कि पूरे देश को एक कर दिया। और किसी भी क्षेत्र की बात कर लीजिए, किसी भी क्षेत्र की बात करिए, उसकी जो टॉप सेलिब्रिटी हैं वो सब वहाँ क्रिकेट की, क्रिकेट की एक से एक हस्तियां पहुंच रही हैं, क्रिकेट की जुड़ी, बाकी खेल से जुड़ी हस्तियां पहुंच रही हैं। हद तो यह है कि हरभजन सिंह का जो पंजाब से बयान आया है वो गजब का बयान आया है। आम आदमी पार्टी का वो राज्यसभा सदस्य है, उसको स्पोर्ट्समैन के नाते बुलाया था, उसने तो धो दिया एक तरह सबको कि कोई नाराज हो चाहे कुछ भी हो, मैं तो जाऊंगा, मुझे निमंत्रण मिला है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ये प्रधानमंत्री मोदी ने एक सूत्र में बांधा है पूरे देश को, ये, ये एक बड़ी उपलब्धि है। और जो अभी ये ओंकार जी ने कहा था तो बात हम लोग की दूसरी तरफ चली गई थी, लेकिन जो दक्षिण भारत की बात थी कि दक्षिण भारत वो जगह है जहां से आदि शंकराचार्य उस केरल से निकले थे और उन्होंने चारों कोनों में पूरे एक सूत्र में देश को बांधने के लिए निकले थे। तो दक्षिण भारत में धर्म की जड़ें उत्तर भारत की अपेक्षा मैं ज्यादा गहरी मानता हूं। भले हमारे काशी, मथुरा, अयोध्या जैसे तीर्थ थे, लेकिन जड़ें वहां ज्यादा गहरी थी। इसीलिए ये जो आए थे डाकू हजार आठ सौ साल पहले, बाबर अकबर, इनको तो मैं डाकू ही कहता हूँ, डकैत वंश था ये, मुगल उगल वंश नहीं, डाकू था, डकैत वंश। ये वो दक्षिण भारत में नुकसान नहीं कर पाया हमारे श्रद्धा के शिखरों का, जैसा उन्होंने उत्तर भारत में किया। और आज भी कुछ राजनीति के जो है लोग वो उस, उसी पुराने दौर में जाना चाहते हैं कि इनको बांट दो, टुकड़े कर दो और सेकुलरिज्म के नाम पे उन, उन्हीं ताकतों को मजबूत करो जो आस्था के शिखरों को ध्वस्त करें सनातन के।
बहुत बड़ी बात आपने कही है सतीश जी। ये जो आप परिवर्तन की बात कर रहे हैं, इफ़ेक्ट की बात कर रहे हैं, अभी बहुत लंबा समय नहीं हुआ है, कुछ ही महीने पहले गाजियाबाद में एक इंस्टीट्यूट में कोई सांस्कृतिक कार्यक्रम चल रहा था और किसी बच्चे ने स्टेज पर जाकर के जय श्री राम का नारा बुलंद किया, तो वहाँ की एक असिस्टेंट प्रोफेसर ने उसके हाथ से माइक छीन लिया, उसको नीचे उतार दिया था। ये देश का बदला हुआ माहौल है सतीश जी।
हाँ बिल्कुल ओंकार जी, भगवान राम इस देश की आत्मा है और उस आत्मा को किस तरह से दबाया गया, कुचला गया, बंद करने की कोशिश की गई, अलग करने की कोशिश की गई, तो जैसे ही अवसर मिला, और मैं फिर वही कहूंगा कि प्रधानमंत्री मोदी ने वो अवसर प्रदान किया तो पूरी तो मुखर हो गई होके आप देख रहे हैं, जीवन के हर क्षेत्र में देख रहे हैं कि किस तरह से भगवान राम का असर आपको जन जन पे नजर आ रहा है, स्कूली बच्चों पर नजर आ रहा। मैं आपको आज आज का घटनाक्रम बता दूं, मैं सिगरेट खरीदने गया, मैं खड़े होकर सिगरेट पीने लगा, एक कोई आया होगा मजदूर टाइप का या थोड़ा बहुत थोड़ा बोलो वैसे निचले तबके था, उसने उससे कुछ मसाला वसाला खरीदा और वो जो पान वाला था उसके मुंह से कुछ ऐसी बात, मैंने कहा राम मैं सब जगह चर्चा यही हो रही, तो वो पान वाला बोल दिया कि अरे सब ना नेतागिरी कर रहा, राजनीति कर रहा है मोदी। उस आदमी ने उसका वापस रखा मसाला, कहीं पैसे वापस लाओ, तो वो चौंका, कहने क्या हुआ, कहने नहीं जब मोदी के खिलाफ बोलते हो तो देही बढ़ जाती है हमारी। तो मैंने कहा ये इफेक्ट है आदमी का, एक गरीब आदमी वो भी सुनने को तैयार नहीं है राम के खिलाफ, अयोध्या के खिलाफ या मोदी के खिलाफ। तो ये चेंज है, बड़ा परिवर्तन है और ये परिवर्तन अभी 2024 के बाद और मजबूत होगा, स्थायी होगा, वो स्थायी हो जाएगा उसका रूप।
और सतीश जी, आप इतने नाराज हुए एक आदमी के बयान पर, एक नेता के बयान पर, आपने ट्वीट किया, कहा कि इसको पागल खाने भेजो। ये ट्वीट मैं आपका देख रहा था।
हाँ।
ये क्या क्या ये लोग जो बाला साहब ठाकरे से जुड़े रहे हैं, ये देश का मूड नहीं देख पा रहे हैं क्या?
हम्म।
इतने नासमझ हो गए हैं, इतना पागलपन हावी हो गया है, इतने फ्रस्ट्रेटेड हो गए हैं कि कुछ भी बके जा रहे हैं।
हाँ बिल्कुल, कुछ भी बक रहा है। चार किलो कह रहा है, चार किलोमीटर दूर मंदिर बन रहा है, जबकि वो सौ सवा सौ एकड़ का समझिए वो पूरा क्षेत्रफल है। और अगर सवा सौ एकड़ को आप के, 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 मीटर में बात करिए तो आधा वर्ग किलोमीटर का पूरा एरिया वो होता है और उसी जगह वो बन रहा है चार किलो। तो मतलब या तो ये स्वीकार करे कि हाँ देश से हम झूठ बोल रहे हैं, और या फिर ये वास्तव पागल, इसका इलाज का है, पागल खाने में होना चाहिए। लेकिन जो पूत कपूत तो क्या धन संचय वाली कहावत है कि बाल ठाकरे एक अलग शख्सियत थे और बाल ठाकरे अपने जीवन में एक गलती वो कर गए कि वो जो पुत्र मोह से नहीं, परिवारवाद और पुत्र मोह से कहिए नहीं उभर पाए कि उन्होंने चयन गलत किया अपने पुत्र का। अगर संभवतः राज ठाकरे को किया होता तो वो आदमी इससे बेहतर होता। ये उद्धव ठाकरे इस लायक नहीं था कि ये राजनीति में भी आए और उसको उसी तरह के लोग मिल गए, संजय राउत जैसे लोग, घटिया लोग, घिनौने लोग जिनके कहना चाहिए। ये, ये अब क्योंकि भगवान राम पे टिप्पणी कर रहा है तो ज्यादा चर्चा आ गई। ये हमेशा इसी तरह के पिछले दस साल का इनका इतिहास यही है। 2012 में बाल ठाकरे के देहांत के बाद कि ये निचले स्तर की बड़ी घटिया राजनीति करते हैं। ये इन्होंने जब नरेंद्र मोदी की विरोध शुरू किया तो उनके मृत पिता को पता नहीं बेचारे कितने दशकों पहले उनका देहांत हो गया होगा, उनको निशाना बनाया, उनके खिलाफ घटिया टिप्पणी की, उनकी माँ के खिलाफ घटिया टिप्पणी की, उनकी पत्नी के खिलाफ घटिया टिप्पणी की। अब इनके हौसले इतने बुलंद हो गए कि अभी भगवान राम के खिलाफ भी टिप्पणी कर रहे हैं, तो अब ये अपने अंत की तरफ है और उनका अंत निश्चित है।
और कार्यक्रम का समापन आज करेंगे एक गीत से जो प्रधानमंत्री की मौजूदगी में वहां पर सुनाया गया।
தன்னை ராமா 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 ராமன் என்னும் செம்மை சேர் நாமம் தன்னை கண்களில் தெரிய கண்டான் ராமன் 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 என்னும் செம்மை சேர் நாமம் தன்னை கண்களில் தெரிய கண்டான்.
सतीश जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आप जुड़े और बहुत महत्वपूर्ण मुद्दे पर आपने चर्चा की। नमस्कार।
नमस्कार।